यूपी के कौशांबी जिले में देरशाम को सराफा व्यापारी से सूने और चांदी के गहने की लूट के आरोपी को मुढभेड के बाद गिरफतार कर लिया गया आरोपी के पैर में गोली लगी है जिसका इलाज अस्पताल में कराया जा रहा है कौशांबी में अपनी दुकान बंद कर घर लोट रहे व्यापारी को लूटने के आरोपी को पुलिस टीम द्वारा गुरुवार की शाम को मुखबिर की सूचना पर लूट करने वाले आरोपी को घेर लिया गया इस पर आरोपी ने फाइरिंग करनी शुरू कर दी पुलिस ने आरोपी को खेल लिया मुढ़ फिर में एक आरोपी को गोली लगी आरोपी के पास से पुलिस ने लूटे गए गहने और काली अपाचे बाइक एक अवेद तमंचा और कार्तूज परामत किये हैं पुलिस ने खाय लारोपी को इलाज के लिए इस जलास्पताल में भरती कराया है के लिए हमारी पांच टीम में कल से ही लगादार कॉंबिंग कर रही थी आज एक सटीक सूचना प्राप्त हुई कि यह जो बाकी दो अभ्युक्त गड़ हैं यह संदीपन घाठ छेतर में उपस्तित हैं इनको घेराबंदी की गई और यह आलमचंद रोट पर जो संपरक मार करके भाग गया है जो अभियुक्त गिरफतार है उसके कबजे से जो लुटा गया जिवरात है वो बरामद हो गया लगबख सत्प्रस्थ बरामद है थोड़ा माल ले करके दीपू गया उसे भी सी गिरफतार कर हम लोग बरामदगी करेंगे इसके कबजे से 1315 बोर का जो पि न्यूस के लिए ब्यारा रिपोर्ट